लोकसभा में और बाहर, यानी कि सदन के अंदर और सड़क पर भी आज एक बिल को लेकर चर्चा हो रही है, waqf board संशोधन बिल, जिसे मंत्री kiren rijiju ने बिल में आज पेश किया है हाउस के अंदर और इस पर जमकर हंगामा भी बरपा है। waqf board संशोधन बिल क्या है, क्या मॉडिफिकेशन अमेंडमेंट्स की माफ कीजिएगा बात कही जा रही है, ऐसे कौन से पॉइंट्स हैं और उन पॉइंट्स पर विपक्ष का ऐतराज क्या है, उस पर तो हम बात करेंगे ही, लेकिन हम पहले बात कर लेते हैं हंगामे की। मेरे साथ है मेरे सहयोगी ललित।
बिल्कुल, और जो हंगामे की बात कही आपने सही है, अ, सदन से लेकर सड़क, और ना सिर्फ सड़क <laughs> बल्कि सोशल मीडिया पर भी, अ, इसे लेकर waqf board को लेकर जो संशोधन आए हैं उसे लेकर बहुत सारी चर्चाएँ चल रही हैं। आज सदन में भी इस तरह की स्थितियां बनी और आपने देखा है कि ब-, जब amit shah बोलते हैं और ख़ासतौर पर जब वो गुस्से में बोलते हैं तो फिर उनकी जो भावभंगिमा होती है, इसी तरह की बात उन्होंने 370 के वक्त भी बोली थी, अ, ट्रिपल तलाक को लेकर जो बात आई थी तब भी उन्होंने कही थी। आज भी वो इसी तरह से उठे, अ, इस, अ, हंगामे के बीच। हालांकि वो अब जेपीसी को भेज दिया गया है, लेकिन बहुत सारे पॉइंट्स ऐसे हैं, अ, जिन्हें लेकर चर्चाएं चल रही हैं, लगातार चर्चाएं चल रही हैं और हंगामा भी होगा। और मेरा ख्याल है कि एक बार हम अपने जो पॉलिटिकल रिएक्शंस हैं, अ, वो भी अपने दर्शकों को सुनाएंगे कि किस तरह से पॉलिटिकल रिएक्शन इसे लेकर लगातार आ रहे हैं।
लेकिन जिस बॉडी लैंग्वेज का जिक्र यहाँ पर ललित ने किया, देखिए ये आपको याद होगा कि जब लोकसभा की कार्यवाही इस, अ, शुरू हुई थी इस बार, तो जिस तरह से राहुल गांधी ने सरकार पर हमला बोला था, तो उस वक्त भी हमने देखा कि amit shah फौरन खड़े हो गए और उनकी जो आक्रामकता होती ना सिर्फ उनके शब्दों में बल्कि उनकी बॉडी लैंग्वेज में भी दिखाई देती है। ठीक उसी अंदाज में आज उन्होंने उस वक्त अपनी सीट से खड़े होकर अपनी, अ, आपत्ति को जताया जब akhilesh yadav सदन के अंदर, अ, waqf board संशोधन बिल पर अपना ऐतराज रख रहे थे। क्या कहा था akhilesh yadav ने और किस तरह ऐतराज जताया amit shah ने, पहले आप वो देख लीजिए।
भाजपा अपने हताश, निराश, चंद कट्टर समर्थकों के तुष्टीकरण के लिए ये बिल लाने का काम कर रही है।
आप तो इस कानून माननीय अखिलेश जी,
कोई अध्यक्ष के अधिकार अखिलेश जी सिर्फ विपक्ष के नहीं है, पूरे सदन के हैं। इस तरह की गोलमोल बात आप नहीं कर सकते हो। आप नहीं हो अध्यक्ष के अधिकार के संरक्षक।
एक मिनट।
कांग्रेस पार्टी, श्री राहुल गांधी और पूरा कांग्रेस पार्टी सुबह शाम रात जाति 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 करते रहते हैं और यहाँ जाति पूछने पर सवाल खड़ा करता है। कांग्रेस पार्टी ने आज ऐसा काम किया है, देश को।
कमजोर करने के लिए।
एक और मामला है, वो भी हम अपने दर्शकों को दिखाना चाहेंगे। आ, कल की हियरिंग थी मध्य प्रदेश हाईकोर्ट की और अपर्णा बहुत महत्वपूर्ण है ये। आ, कल अदालत में अहलूवालिया साहब थे जज, उनके सामने बुरहानपुर का एक मामला पहुंचा। साहिब बीबी, नादिरा साहिब बीबी की संपत्ति से जुड़ा हुआ ये था। waqf board चाहता है कि वो हमारी संपत्ति हो। तब उन्होंने बहुत मार्के की टिप्पणी करी कि कल को आप किसी भी चीज़ पर हाथ रख देंगे तो क्या वो आपकी हो जाएगी, वो waqf board की हो जाएगी। और बहुत दिलचस्प वो हियरिंग है, वो भी लगातार सोशल मीडिया पर चल रही है। ये तल्ख टिप्पणी की गई, उन्होंने कहा कि कल को आप मेरी अदालत पे बोल दोगे कि ये waqf board की संपत्ति है। वो भी एक बार दर्शकों को ज़रूर सुननी चाहिए, वो भी हम अपने दर्शकों को सुनाएंगे और उसके बाद फिर जो संशोधन है उसको लेकर थोड़ी चर्चाएं।
तो आपने ये जज की टिप्पणी सुन ली, अब जरा waqf board किस तरह से काम करता है, क्या होता है और इसके जो नियम कायदे हैं वो क्या है और क्यों इसमें बदलाव की बात सरकार की ओर से कही गई है। ललित, waqf का मतलब होता है जो ऊपर वाले के नाम पर, यानी कि मुस्लिम धर्म में जो अल्लाह के नाम पर आप दान कर देते हैं उसे बोलते हैं कि waqf कर दिया गया। और waqf अरबिक वर्ड है, उससे आया है।
जी जी जी, आपने सही कहा, अरबिक वर्ड है। और बहुत मार्के की बात जो कही गई है, अपर्णा ने एक बहुत अच्छा टर्म याद दिलाया। अब जब लोग लोग जो विरोध कर रहे हैं उनके कहने का स्वर यही है कि ये अल्लाह की संपत्ति है। देखिए चीज़ें कैसे कन्वर्ट की जाती हैं। अब लोग कह रहे हैं कि अल्लाह की संपत्ति है, इस पर आप कब्जा करने की कोशिश कर रहे हैं, इस तरह के तर्क सामने आ रहे हैं। लेकिन मोटा मोटी एक बात लगती है जो अच्छी बातें हैं जिस पर गौर किया जाना चाहिए, वो ये कि ठीक है, पक्ष और दलीलें अपनी अपनी जगह होती हैं, जेपीसी इस पर क्या करेगी, पार्लियामेंट्री कमेटी, ये तमाम बातें अपनी जगह हैं। लेकिन कुछ एक पॉइंट जो अपर्णा जो सही लगते हैं, देखिए आप ये जान रही हैं मोदी सरकार का बहुत बड़ा फोकस है महिलाओं को लेकर। इसके पॉइंट्स पर मैं नहीं जा रहा हूँ इसका, लेकिन एक पॉइंट जो है वो जो बहुत पसंद आएगा कि दो महिलाएं, अगर आप एक बोर्ड बना रहे हैं तो उसमें दो महिलाएं भी होनी चाहिए। पुराने नियमों के हिसाब से उसमें महिला और गैर धर्मी, जो इस मजहब को नहीं मानता, जो इस्लाम को नहीं मानता है, उसकी एंट्री की बात कही गई है। दूसरा जो सबसे ज़्यादा विवाद हो रहा है, लोगों का कहना है, तर्क ये दिया जा रहा है कि आ, सरकार इसके ज़रिए कब्जा करना चाहती है। लेकिन इससे जुड़ा एक दूसरा और दिलचस्प पहलू अपर्णा, वो अब दर्शकों को बता दें। दिलचस्प पहलू ये भी है कि कई ऐसे मंदिर हैं, तकरीबन चार लाख मंदिर होंगे, मोटा मोटी एक अनुमान है, चार लाख मंदिर हैं कि याचिका में इस बात का जिक्र आया और वो सरकार के नियंत्रण में है। तो अब वहां से भी आवाज उठ रही है भाई कि सिर्फ आप मंदिरों पर क्यों नियंत्रण करेंगे, अगर करना है तो सारी चीज़ों पर होना चाहिए, चर्च पर होना चाहिए, मस्जिद पर होना चाहिए। इस तरह की बातें निकल कर आ रही हैं। विरोध में जो लोग बोल रहे हैं उनके भी कुछ तर्क हैं जो सुने जाने चाहिए। इसमें डर बहुत स्पेशली काम कर रहा है। आपने देखा होगा कैसे सीएए के नाम पे लोगों को डराया गया, या इस बार के जो कैंपेनिंग थी उसमें एक डर ज़्यादा बड़ा फैक्टर था। तो एक फैक्टर वो भी काम कर रहा है, लोगों को इस तरह से डराया जा रहा है कि नहीं नहीं आपकी संपत्ति पर कब्जा करने की कोशिश है, दूरियों को बढ़ाने की कोशिश है, धार्मिक जो स्वतंत्रता है उसमें दखल देने की कोशिश है।
akhilesh yadav ने यही बात कही कि आप जो बीजेपी की सरकार है वो अपना जो एक छोटा वोट बैंक रह गया है उनके मुताबिक, उस कट्टर वोट बैंक को खुश करने के लिए इस बिल को लेकर आ रही है। लेकिन क्यों waqf board की ताकतों को, जिसे असीमित कहा जाता है, उसको लेकर सवाल उठे हैं, ये मैं एक बार जिक्र कर देती हूँ। क्योंकि जो waqf board है, सोचिए वो इतना ताकतवर है या इतना रिच है कहा जाए, उतना, उतनी संपत्ति उसके पास है कि देश में तीसरे नंबर पर आता है, आर्मी, रेलवे और waqf board.
अ, बिल्कुल सही बात आपने कही है, बहुत मार्के की ये बात है। आप संपत्तियों का अंदाजा लगा लीजिए, क्योंकि वो नियम है भाई। अ, अपर्णा ने कहा कि नहीं ये, ये मोबाइल उनका है, ये कैमरा उनका है, तो वो फिर उनका होगा, इस तरह के नियम है। 2013 में इसे और पावरफुल किया गया है। अपर्णा जिस बात का जिक्र कर रही है, सबसे ज्यादा जमीन रेलवे के पास है इस देश में, क्योंकि रेलवे का इंफ्रास्ट्रक्चर उस तरह का है। इसके बाद रक्षा मंत्रालय के पास सबसे ज्यादा जमीन है, और उसके बाद waqf board की अगर कुल संपत्ति, चल अचल संपत्ति की बात कर ली जाए, वो तकरीबन 9 लाख करोड़ से ऊपर की पहुंचती है। यही वजह है कि, अ, सरकार चाहती है कि अब उसमें ट्रांसपेरेंसी आए, और उसे कंफ्यूज ऐसे किया जा रहा है कि नहीं ट्रांसपेरेंसी नहीं आएगी, सरकार तो दखल देने की कोशिश कर रही है। संपत्ति वाला बहुत बड़ा मसला है।
देखिए, और पहले थोड़ा समझ लीजिए, जो waqf है, जैसे मैंने कहा कि waqf मतलब कि अल्लाह के नाम पर दान कर देना, या हमने अल्लाह के नाम पर वो चीज़ दे दी, तो वो चीज़ क्या हो सकती है? चल अचल मतलब वो कुछ भी हो सकता है, एक साइकिल हो सकती है, पूरी आपकी लैंड हो सकती है, आपका पूरा महल हो सकता है। तो क्योंकि जिस समय ये चीज़ें आई, जब इस्लाम हिंदुस्तान में आया, तो उस वक्त जो ज़मींदार लोग थे या बड़े बड़े राजा थे, तो उन्होंने अपनी जो संपत्तियां waqf की, तो वो बड़ी बड़ी प्रॉपर्टी waqf के पास चली गई। बात यहाँ पर ये उठती है कि पैसे का जो प्रॉपर्टी waqf के पास गई, मान लीजिए एक स्कूल waqf को दान किया गया, अब उस स्कूल का इस्तेमाल जन कल्याण के लिए हो रहा है, लेकिन रेवेन्यू जो आ रहा है उसका इस्तेमाल किस तरह से हो रहा है वो नहीं पता है। और इसीलिए सरकार चाहती है कि waqf board पैसे का इस्तेमाल किस तरह से कर रहा है उसको लेकर ट्रांसपेरेंट रहे, जिसका जिक्र ललित ने अभी किया।
बिल्कुल, यही ट्रांसपेरेंसी सबसे ब- महत्वपूर्ण है। और जैसे आपने भी एग्जाम्पल दिया अपर्णा कि भाई आपने तो ब- ब- कर दिया, आपने बोल दिया कि ये मैंने एक अच्छे कॉज के लिए दिया है, अ, इसके पीछे तर्क क्या दिया जा रहा है, जो अपर्णा ने बात कही कि दान धर्म जैसी परोपकारी चीजें कम हो जाएंगी। लेकिन जो बात अपर्णा ने कही उसे हमें कैसे ऐसे भी समझना चाहिए कि आपने अच्छे कॉज के लिए कुछ दान दिया है, और अगर वहां पर गलत हो रहा है, उसके जरिए गलत हो रहा है, तो उसकी मॉनिटरिंग तो करनी पड़ेगी, वो भी एक प्रावधान है। इसके अलावा मोटा मोटी जो 4 से 5 पॉइंट हैं वो एक बार दर्शकों को फटाफट बता देते हैं। पहले क्या कर सकते थे, सेक्शन 40 में, अ, रीजन टू बिलीव के तहत waqf board किसी प्रॉपर्टी पर दावा करे तो सिर्फ आप ट्रिब्यूनल में जा सकते थे। अब नया बिल कह रहा है कि नहीं, आप अदालत में भी जा सकते हैं, सिविल कोर्ट जा सकते हैं, हाई कोर्ट जा सकते हैं। अ, waqf ट्रिब्यूनल का फैसला पहले आखिरी माना जाता था, अब जो फैसला है उसे अदालत में उसे चैलेंज किया जा सकता है। नया संशोधन, किसी जमीन, मस्जिद या, अ, उसका उपयोग इस्लामिक उद्देश्यों के लिए हो तो वो ऑटोमेटिक waqf की, waqf की संपत्ति हो जाती है। जैसे मैंने अभी कहा कि भाई आप इस पे हाथ रख देंगे, ये आपकी संपत्ति हो जाएगी। अभी इस तरह का कानून है। नया जो है कि जब तक किसी ने waqf को दान में जमीन ना दी हो, उस पर भले ही मस्जिद बनी हो या कोई ऐसी चीज, वो waqf की संपत्ति नहीं होगी। और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट मैंने कहा था महिलाओं को लेकर, waqf board में महिला और बतौर सदस्य अन्य धर्म के लोगों की एंट्री नहीं होगी, ये पुराना, अ, है। इसमें संशोधन करके 2 महिलाओं और अन्य धर्म के 2 सदस्यों को इसमें एंट्री दी जाएगी। मोटा मोटी ये पॉइंट्स हैं नए और पुराने में।
देखिए, महिलाओं की जो विमेन एम्पावरमेंट की हम बात करते हैं, जो केंद्र सरकार भी लगातार फोकस उस पर रखती आई है वो बात, वो इसलिए क्योंकि 21वीं सदी है। जिस वक्त waqf board बना था, चौवन में शायद ये एक्ट पास हुआ था, आ, उस वक्त आ, मुस्लिम महिलाओं को लेकर इसमें कोई प्रावधान नहीं था, लेकिन क्योंकि अब आ, ये आ, बदल चुका है वक्त और ऐसे में मुस्लिम महिलाओं की भागीदारी को इंश्योर करने के लिए भी आ, कहा गया है कि उसमें उनको भी शामिल किया जाए, जो कि वक्त की मांग है और आ, मुस्लिम धर्म की कई महिलाएं भी इस बात को उठाती रही हैं। इसके अलावा हम तबकों की बात कर लेते हैं। एक जो विवाद उठता रहा है वो शिया सुन्नी को लेकर भी, क्योंकि इसमें कहा गया कि जो शिया कहते हैं कि सुन्नी जो है वो पूरा कंट्रोल करना चाहते हैं, इसलिए कई जगहों पर शिया सुन्नी अलग-अलग waqf board भी हैं और इसमें जो इस तरह की बातें आती है, वर्चस्व की राजनीति की बात आती है waqf board के अंदर भी, वो असीमित ताकत की वजह से, और इसीलिए असीमित ताकत को सीमित करने की बात यहाँ पर कही गई है।
हाँ, इसमें बहुत अच्छी बात आपने याद दिलाई है। दो और का जिक्र है। एक तो आपने देखा होगा दाऊदी बोहरा, दाऊदी बोहरा जो मुस्लिम है और आगा खानी। दाऊदी बोहरा वही हैं। आपको याद होगा कि जब भी प्रधानमंत्री मोदी मध्य प्रदेश में रहते हैं, वो जरूर जो दाऊदी बोहरा समाज के प्रमुख हैं उनसे ज़रूर मिलने जाते हैं। एक और मस्जिद में आपने देखा होगा, अब की बार 400 पार मोदी सरकार, इस तरह के आपने पो, जो पोस्टर्स देखे थे, वो भी दाऊदी बोहरा समाज है। इसके अलावा आगा खानी, इनके लिए अलग से waqf board बनाने की पैरवी की गई है, क्योंकि
और ये यहाँ पर एक मिनट मैं आपको काट रही हूँ, लेकिन मुस्लिम जो बोहरा समाज के ना, वो काफ़ी प्रभावशाली भी है और धन धनाढ्य के हिसाब से काफ़ी प्रभावशाली समाज के हिस्से में, हाँ शिक्षा के हिसाब से बहुत आ, वो प्रोग्रेसिव रहे हैं।
शिक्षा के हिसाब से भी, हाँ, तो उन भाई वो भी मुस्लिम हैं, उनकी भी जिम्मेदारी बनती है, उनका भी पार्टिसिपेशन बनता है। लेकिन अगर किसी की कम संख्या है, उसे आप पार्टिसिपेट ही ना करने दो, अपना दखल रखो, तो ये बात गलत है। इस वजह से उनके लिए अलग waqf board की बात जो डिमांड है वो भी इसमें की गई है इस संशोधन के जरिए।
देश भर की बात की जाए तो अलग-अलग जो है waqf board की संख्या 30 के बराबर है। पहले ये एक कंट्री वाइड राष्ट्रीय स्तर पर काम करता था, उसके बाद इससे राज्यों में भी waqf board के गठन की अनुमति दी गई और अब जो ये कहा जा रहा है कि हक छीना जा रहा है, जो राजनीति करने वाले हैं, जो ये आरोप लगा रहे हैं केंद्र सरकार पर, उसकी नीयत पर सवाल खड़े कर रहे हैं, तो यहाँ पर जो मंत्री रहे रिजिजू मंत्री जो है, उन्होंने कहा साफ कि ये हक छीन नहीं रहा है बल्कि हक दे रहा है मुस्लिम महिलाओं को, क्योंकि शरीयत के कई नियमों के मुताबिक सबसे ज़्यादा जो असर पड़ता है वो तलाकशुदा महिलाओं को और उनके बच्चों पर पड़ता है, और इसीलिए यहाँ मुस्लिम महिलाओं की भागीदारी बढ़ाने की बात क्यों की जा रही है, ताकि मुस्लिम महिलाओं को एम्पावर किया जा सके।
बिल्कुल एम्पावर किया जा सके। ए, एक बड़ी महत्वपूर्ण बात है, जब भी हम इस्लाम की बातें करते हैं, एक शब्द हो गया इस्लाम, एक शब्द हो गया उसका इस्लामीकरण। आ, जो जो पढ़ाया गया, जो मौलवियों के द्वारा पढ़ाया गया, आ, कई बार जो मिसगाइड किया गया, बहुत सारी खूबियां हैं, हर धर्म की खूबियां होती हैं, अपनी अपनी खूबियां होती हैं, लेकिन वक्त के साथ उनमें अपडेट अपडेशन उनमें वक्त के हिसाब से होता रहता है। महिलाओं को उनका अधिकार देना होगा और यही परम सत्य है।
इसी को लेकर ये पूरा इनिशिएटिव उठाया गया है, जिसकी बात अभी आपने सुनी। तीन तलाक का इनिशिएटिव इसी तरह का था, उसे लेकर भी इस तरह का बवाल और हंगामा हुआ, तमाम तरह के विरोधाभास रखे गए। लेकिन आज देखिए स्थितियां बदली हैं। तीन तलाक के जो मामले हैं, ना सिर्फ उनमें कमी आई है, बल्कि कम से कम अब वो सामने आते हैं, प्रोटेस्ट होता है उसे लेकर, और जो हक है, मेहर मेरा ख्याल है वो शब्द है, अब उसकी शक्ल में जो हक मिला करता था वो ट्रांसपेरेंसी बढ़ी है। इसी तरह की ट्रांसपेरेंसी बढ़ाने के हिसाब से ये सारे संशोधन हैं।
जिसे ललित ने कहा कि इस्लाम है और इस्लामीकरण की बात है, तो इस्लाम की सबसे अच्छी जो ताकत और खूबसूरती कही जाती है, जो इस्लाम के जानकार हैं, जो धर्म गुरु हैं, वो कहते हैं कि इस्लाम अकेला ऐसा धर्म है जो महिलाओं को बहुत ताकत देता है। इस्लाम में जो शादी के बाद भी महिलाओं को अलग अधिकार हासिल हैं, लेकिन बशर्ते कि महिलाओं को वो ज्ञान हो कि उन्हें इस्लाम क्या-क्या अधिकार दे रहा है।
और वो बहुत,
इसलिए कहा जाता है कि मौलाना या फिर कुछ ऐसे लोग हैं जो चाहते नहीं कि महिलाओं तक वो ज्ञान पहुंचे और वो उन शक्तियों का इस्तेमाल कर पाए, उस ताकत का इस्तेमाल कर पाए,
मैं बस यही इसमें ऐड ऑन करना चाह रहा था कि अधिकार हैं, एक उसकी जानकारी नहीं, और धीरे-धीरे ये व्यवस्था ऐसी कर दी गई कि वो जानकारियां और भी आगे तक ना पहुंचें, उन महिलाओं को उनके अधिकारों की जानकारियां वो ना पहुंचें। इसी तरह के जो बहुत सारे विरोधाभास थे उनके चलते ये संशोधन कानून आया है। एक और पॉइंट जो बहुत ज़रूरी है वो ऐड होना चाहिए कि 2013 में दरअसल यूपीए सरकार के दौरान जो पावर बढ़ाई गई waqf board की, वो ऐसा माना जाता है कि एक, एक होता है ना कि आप किसी को असीमित पावर दे दें, और असीमित पावर जब होगा, असीमित पावर जहां होगा वहां धीरे-धीरे गड़बड़ियों की शुरुआत हो, हाँ, वो तानाशाह हो जाएगा।
वो तानाशाह हो जाएगा।
मुझे शेख हसीना की याद आ रही है। तो इस तरह की स्थितियां, और यही वजह है कि ये जो संशोधन आए हैं बहुत अच्छी बात है। विपक्ष ने मांग की कि जेपीसी के पास आप भेज दीजिए, राहुल गांधी कह रहे थे शायद, अब मामला जेपीसी के पास है। ये जो संशोधन है ये कब कानून की शक्ल अख्तियार करके ज़मीन पर आएंगे और किस तरह से आएंगे ये भी देखने वाली बात होगी। लेकिन इसके पीछे जो सुधार का, ट्रांसपेरेंसी का पहलू है जिसकी तरफ आपने इशारा किया, हमें उसका इंतजार करना चाहिए।
और एक और बात, यहाँ पर जब लोकसभा में ये बिल पेश किया जा रहा था तो उस वक्त जब विपक्ष का ऐतराज था, हंगामा था, तो उस पर मंत्री ने ये भी कहा था, रिजिजू ने, कि देखिए ये सच्चर कमेटी की रिपोर्ट पर हम ये अमेंडमेंट कर रहे हैं, और सच्चर कमेटी की रिपोर्ट कब आई थी? आपकी सरकार के समय ही आई थी। तो इसीलिए यहाँ पर और विपक्ष की जो बड़ी आपत्ति वो ये है कि हरियाणा में, महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव है, ऐसे में तुष्टिकरण सरकार कर रही है, ये विपक्ष का आरोप है, क्योंकि डर है कि कहीं ऐसा ना हो कि तुष्टिकरण या इस बिल का फायदा विधानसभा चुनाव में बीजेपी लेने में कामयाब हो जाए। जहां ललित, बीजेपी की हालत पहले के मुकाबले थोड़ी कमजोर देखी जा रही है।
हाँ, जाहिर तौर पर ये जो आपने जिक्र किया चुनावों को लेकर इसे जोड़ने की, लेकिन ऐसा लगता है ना कुछ तर्क, तो मैं आपको एक तर्क और बताऊंगा सोशल मीडिया पे जो तैर रहा है।
बहुत ही अजीब सा है कि मतलब इस पर हम इस प्लेटफॉर्म पे क्यों बात कर रहे हैं, लेकिन ये अजीब है। बहुत सारे लोग आप जानेंगे कि तर्क क्या दे रहे हैं कि kiren rijiju इस पर क्यों बिल पेश कर रहे हैं। वो मंत्री हैं, उन्हें आवाम ने भेजा है, पब्लिक ने भेजा है, वोटर्स ने भेजा है, आपने उनको नुमाइंदगी दी है, इस वजह से वो बिल पेश कर रहे हैं। मेरे ख्याल से अल्पसंख्यक कल्याण उनके पास है और <laughs> ये अजीब सी बात है।
तो सोशल मीडिया का दौर है, यहाँ पर कुछ भी चीज़ें सवाल उठाए जाते हैं, लेकिन समझना होगा कि देखिए ये बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा है और ये सिर्फ सरकारों के लिए नहीं या विपक्ष के लिए नहीं, बल्कि ये आवाम से जुड़ा मुद्दा है, आवाम के सरोकार के लिए है कि अगर कोई चीज़ मैं अपनी कोई चीज़ दान कर दूं कि वो जन कल्याण के लिए काम आए, सोशल कॉज के लिए काम आए, तो वो सोशल कॉज के काम ही आनी चाहिए। ये नहीं कि ललित को मैंने वो चीज़ दान करी कि सोशल कॉज के आप ललित काम कीजिए और मैंने तो मुंह फेर लिया, क्योंकि होता है ना कि नेकी कर दरिया में डाल, तो मैंने दरिया में डाल दिया, लेकिन ललित अब उस दरिया में उस चीज़ को निकाल कर उसको व्यवसायीकरण करने लगे, बेचने लगे। तो ये देखने के लिए, ये इंश्योर करने के लिए कि चैरिटी सोशल कॉज में इस्तेमाल हो रहा है या नहीं हो रहा, इसी के लिए अमेंडमेंट्स लाने की बात सरकार कर रही है।
बिल्कुल, और यही वजह है, मूल मूल हमने सारी बातें कर ली लगभग, अ, क्या इसके खिलाफ बोला जा रहा है, किस तरह से इसके बाद। एक बात और है कि जैसे ओवैसी का जिक्र है, मैं बहुत छोटी सी कहानी अपने दर्शकों से शेयर करना चाहता हूँ कि ओवैसी हर बात का विरोध करेंगे, वो विरोध उनकी आदत में है।
तो राजनीति है उनकी,
हाँ, और इसी के साथ मेरे ख्याल है टाइम भी हो गया है, तो ओवैसी का मैं एक जिक्र ज़रूर करना चाहूँगा। ओवैसी के छोटे भाई हैं अकबरुद्दीन, बहुत एग्रेसिव भाषण के लिए जाने जाते हैं, बहुत आपत्तिजनक बातें उन्होंने सनातन को लेकर कही। वो अदालत में पहुंचे हुए थे और जज ने उन्हें जब जमानत दी तो उन्होंने कहा कि अकबरुद्दीन तुम्हें प्रॉब्लम क्या है इस शब्द से। फिर उन्होंने अपने, उनके जो पिता हैं वो नवाबी खानदान से आते हैं, ओवैसी परिवार, उन्होंने उनके पिता के बारे में जिक्र किया और बहुत मार्के की बात जज साहब ने बोली कि देखो तुम राम के खिलाफ हमेशा बोलते हो और तुम्हें बचाने के लिए अदालत में आज दो दो श्री राम खड़े हुए हैं। दरअसल उनके जो दोनों वकील हैं उनके नाम में राम था। यही इस देश की तहजीब है।
देश की खूबसूरती है। तो खैर अब जेपीसी के पास ये बिल चला गया है, अमेंडमेंट बिल, और देखना ये होगा कि अब किस तरह से इसमें आगे और टर्न एंड ट्विस्ट आते रहते हैं। आप तक तमाम अपडेट्स हम पहुंचाते ही रहेंगे। फिलहाल इतना ही, धन्यवाद।